सर्दी का मौसम हो या फिर आपके घर में महमान आ जाए गर्मा गर्म और फटा-फट सा नाश्ता मिल जाए तो बहुत ही मजा आ जाता है आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसे पकोड़ी जिसमें हम ना बेसन यूज़ करेंगे ना चावल का अटा और ना ही सोडा फिर भी ये बन जाते हैं क्रिस्पी और खाने में बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी आज हम बनाने वाले हैं मौंग दाल का पकोड़ा जिसे आप मौंगोड़ी भी कह सकते हैं मौंग दाल का भजिया ये माराश्ट्र की बहुत ही पॉपिलर रेसिपी है और इसे हम सर्फ करेंगे ग्रीन चटनी के साथ तो काफी बढ़िया लगते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं मौंग दाल के पकोड़े हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू महीरा स्फुडी रसुई मैं हूं महीरा और आपका मेरे रसुई ने बहुत बहुत स्वागत है ने ने के सब्सक्रोड़ है यसक्ट ने के रहें हूं महीरा अडिया वी मैं ौम्म्म आ महीं भचीं कि अबवड़रा रस्फमप sentences झाल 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 झाल